Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, DDA special housing scheme 2021 के फॉर्म्स कंप्लीट हो चुके थे और हम वेट कर रहे हैं फाइनल रिजल्ट का, यानी कि इसका ड्रॉ कब निकलेगा। जैसा कि आपको पता है कि DDA special housing scheme 2021 में टोटल जो फ्लैट्स अलॉट होने हैं वो हैं 18,500 और इन 18,500 फ्लैट्स के लिए कुल 12,000 समथिंग एप्लीकेशंस आई हैं, जो कि मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता ही है कि DDA ने अपने जो ये फ्लैट्स निकाले हैं नरेला में, द्वारका में, रोहिणी में, मंगलापुरी में, सिरसपुर में, रामगढ़ में और भी कई जगह ये फ्लैट्स जो निकाले हैं DDA ने, इनके बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ और इनमें से लगभग लगभग 90% फ्लैटों की आपको विजिट करा चुका हूँ। यानी 90% एरिया में जो ये फ्लैट्स निकले हैं उनकी मैं आपको सैर करा चुका हूँ, विजिट करा चुका हूँ। इससे रिलेटेड मेरी वीडियो सारी की सारी DDA special housing scheme 2021 के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अब बात करते हैं इसका फाइनल ड्रॉ कब आएगा। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में आपने बताया था कि इसका ड्रॉ 15 अप्रैल से लेकर 20 अप्रैल के बीच में आ सकता है, तो इसी के आसपास इसका ड्रॉ आएगा। मैं आपको यहाँ पे फाइनल डेट बता देता हूँ कि किस दिन ड्रॉ आएगा। Friends, DDA special housing scheme 2021 का जो फाइनल ड्रॉ आएगा वो आएगा 18 अप्रैल 2022 को। जी हाँ फ्रेंड्स, 18 अप्रैल 2022 को इसका ड्रॉ आएगा। आज ही मॉर्निंग में मैंने DDA को ट्वीट किया था, ये देखिए ट्विटर हैंडल मैंने DDA को ट्वीट किया था कि इसका ड्रॉ कब आएगा, तो DDA ने मेरे को रिप्लाई किया कि इसका जो ड्रॉ आएगा 18 अप्रैल 2022 को आएगा। अभी इसके बारे में कोई न्यूज़पेपर वगैरह में न्यूज़ नहीं आई है। ये DDA के ट्विटर हैंडल से किया गया ट्वीट है, तो आप कह सकते हैं कि 100% ऑथेंटिकेट सोर्स है, यानी कि जो इसका ड्रॉ आएगा 18 अप्रैल को ही आएगा। फ्रेंड्स, इसके बाद जो आगे का प्रोसेस होगा वो भी मैं आपको साथ साथ बताता जाऊंगा। आपने जिस एरिया के फ्लैट्स के लिए भी आपने अप्लाई किया है तो उस फ्लैट्स के बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो में देख लीजिए। आप DDA special housing scheme 2021 के नाम से प्लेलिस्ट को सर्च कर लीजिए। उस प्लेलिस्ट में आपको रोहिणी के, नरेला के, द्वारका के, मंगलापुरी के, सिरसपुर के और रामगढ़ के और भी फ्लैट्स मैंने आपको दिखाए हैं। उसके बाद मैंने आपको उसका डीप एनालिसिस करके दिखाया है कि आपको कौन से फ्लैट्स लेने चाहिए। यदि आपका ड्रॉ में नाम आ जाता है तो आपको लेने चाहिए, नहीं लेने चाहिए। ड्रॉ में नाम तो लगभग लगभग सभी का आ ही जाएगा, क्योंकि 18,500 फ्लैट्स के लिए सिर्फ 12,500 के आसपास फॉर्म्स आए हैं। फ्रेंड्स, एक बार आप सारे फैसले जो भी है, डिसीजन जो भी आप लें, बहुत सोच समझ के लीजिएगा कि इन फ्लैट्स को लेना है, नहीं लेना है, सरेंडर करना है, क्या करना है। क्योंकि आप एक चीज़ और ध्यान से देखिएगा, फ्लैट्स के रेट बढ़ने ही बढ़ने हैं। जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि कंस्ट्रक्शन कॉस्ट लगातार बढ़ती जा रही है। भाई साहब, सरिये जो है नब्बे रुपये किलो आ गए, पिचासी रुपये किलो तो लोहा मंडी मिल रहे हैं दिल्ली के। तो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट तो बढ़ेगी बढ़ेगी, 25% कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बढ़ गई है।
समझ रहे हैं आप? 25 परसेंट कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बढ़ गई है, सीमेंट की कीमत बढ़ गई है, साढ़े चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये का एक बोरी सीमेंट आ रहा है। रोड़ी वगैरह की भी कीमत बढ़ गई है, लेबर चार्जेस जैसा कि आपको पता ही है कि एक मिस्त्री एक दिन के सात सौ रुपये ले रहा है और जो लेबर है वो साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास ले रहा है। यदि आप सरेंडर करने का भी सोच रहे हैं ना dda के फ्लैट्स, तो किसी एक्सपर्ट से सलाह लेके ही सरेंडर करिएगा। हाँ, dda के कुछ लोकेशन ऐसे हैं जहाँ पे फ्लैट लेने भी नहीं चाहिए। रामगढ़ में तो बिल्कुल ही मत लेना, सिरसपुर में तो बिल्कुल ही मत लेना, रोहिणी का फ्लैट्स बहुत छोटे हैं, वो फ्लैट आपको प्राइवेट बिल्डर से मिल जाएंगे उससे कम में। बाकी और जगह के अब नरेला ई डब्ल्यू एस में जिसने जिसने भरा है एक बार सोच समझ के ही सरेंडर करिएगा, क्योंकि जो फ्लैट का जो एरिया है ना वो भी अच्छा एरिया है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का। और जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया भी था कि मेट्रो आने वाली है, यानी मेट्रो का काम शुरू होने वाला है, तो इन फ्यूचर उसका डेवलपमेंट होगा। 20 साल पहले द्वारका क्या था, जो लोग दिल्ली में रह रहे हैं उनको पता होगा ना द्वारका क्या चीज़ था। भाई साहब बहुत दिक्कतें थी द्वारका में। आज जो नरेला में जो हालत है ना, उससे बुरी हालत द्वारका में थी। आज द्वारका देखो आप यार, डेवलप हुआ ना। नरेला भी, नरेला के जो एल आई जी फ्लैट्स है उनका मैं ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता कि, क्योंकि उनके कॉस्ट थोड़ा ज़्यादा है यार, कॉस्ट ज़्यादा है। But E W S category के जो फ्लैट्स है ना, उनकी कॉस्ट जो है बहुत रीजनेबल है। जो 10 लाख रुपए मिल रहा है, आप उसका एरिया देखिए ना, जो एल आई जी फ्लैट्स के एरिया से लगभग लगभग बराबर ही है, बिल्कुल सेम है। 10 लाख रुपए कहाँ, वो 18 लाख 19 लाख का फ्लैट। तो फ्रेंड्स, सरेंडर करने से पहले किसी प्रॉपर्टी एक्सपर्ट की सलाह लेके ही आप उसको सरेंडर करिएगा, या फिर लेना ना लेना तो आपकी अपनी मन की बात है। लेकिन मैं तो यही कहूँगा किसी एक्सपर्ट की सलाह लीजिएगा, ये नहीं कि किसी यूट्यूब वाले ने बता दिया बेकार है, मैंने बता दिया बेकार है तो हाँ भाई सरेंडर कर दिया, किसी और यूट्यूबर ने बता दिया भाई ये स्कीम तो बिल्कुल फ्लॉप है, सारे के सारे सरेंडर किए हुए फ्लैट जो पिछले 10 साल से नहीं बिक पाए वो dda ने दोबारा निकाल दिए। मानता हूँ कि फ्लैट्स ख़राब हैं, इसमें बहुत फ्लैट्स जो है लेने लायक नहीं है, लेकिन जो हैं उसको आप थोड़ा सोच समझ के डिसाइड करके उसको फाइनल डिसीजन लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, एक आपके लिए एक गुड न्यूज़ थी कि dda का जो ड्रॉ है जल्द आने वाला है, 18 अप्रैल को इसका ड्रॉ आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपके लिए एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, आशा करता हूँ पसंद आई होगी। धन्यवाद, नमस्कार।